आज हम रेशम जिस, जो कि एक जानतत्व रेशा है, एनिमल फाइबर है, सिल्क जिसको कहते हैं इंग्लिश में, इसके बारे में समझेंगे। रेशम अपनी अनोखी चमक, अलौकिक सुंदरता, अद्वितीय आकर्षक कोमलता, मजबूती, दृढ़ता, लोच, सुंदर ढंग से लटकनशीलता, अद्भुत शिकन, प्रतिरोधकता एवं विलक्षण गुणों के कारण संपूर्ण विश्व में प्रसिद्ध है। रेशम की सभी वस्त्रों की रानी कहलाते हैं। यह एक प्रोटीन रेशा है जो रेशम के कीड़े से प्राप्त होता है। रेशम के कीड़े शहतूत की पत्तियों को खाकर जी, जीते हैं, वे रेशम का उत्पादन करते हैं। रेशमी वस्त्र गौरव, प्रतिष्ठा, ऐश्वर्य, मर्यादा एवं वैभव का सूचक माना जाता है। जब आपको, आपने देखा होगा राजा महाराजाओं के जो वस्त्र होते थे या धनाढ्य वर्ग के जो पुरुष और महिलाओं के वस्त्र होते हैं, वो सब रेशमी, रेशम से बने हुए होते हैं। रेशम विभिन्न भागों में उसका नाम अलग अलग होता है। आ, इसका उद्गम जो है चीन से माना जाता है, क्योंकि चीन को रेशम का जन्मदाता कहते हैं और ईसा से लगभग ढाई हजार वर्ष पूर्व चीन में रेशम के धागे से वस्त्र निर्माण एवं प्रारंभ हो गया था। रेशम के उद्गम एवं इतिहास से संबंधित कई किंवदंतियां एवं दंत कथाएं प्रचलित हैं। एक दंत कथा जो सबसे ज़्यादा मशहूर है <clears throat> वो है कि एक दंत कथा के अनुसार एक दिन चीन की महारानी सी लिंग ची अपने उद्यान में बैठी चाय पी रही थी। वहीं ऊपर कोकून को देखा। उसने उस कोकून के पेड़ से तोड़कर बची हुई गर्म चाय के कप में डाल दिया। वैसे डाला नहीं होगा, मुझे ऐसा लगता है कि वो गिर गया, वो क्योंकि पेड़ के नीचे बैठी थी। तो कुछ समय पश्चात उसने देखा कि उस कोकून से चमकदार, खूबसूरत, आकर्षक, अविरल रेशा लिपट रहा है। उसने और कई कोकूनों को एकत्रित करके बुनकर वस्त्र रूप में तैयार किया वह महाराजा को भेंट किया। तभी से चीन में वस्त्र निर्माण प्रक्रिया आरंभ हुई। चीन में इस महारानी सी लिंग ची को रेशम की देवी या गॉडेस ऑफ सिल्क कहा जाता है। चीन में रेशम वस्त्र निर्माण उद्योग इकाई ईसा से 2000 वर्ष पूर्व में फलने फूलने लगी, परंतु चीनियों ने रेशम निर्माण कला के इस रहस्य को ढाई हजार वर्ष तक सभी देशों में से छुपाकर केवल अपने तक ही सीमित रखा। हालांकि चीन ने अपने अद्वितीय सुंदर अलौकिक रेशमी वस्त्र विश्व भर में प्रसिद्ध थे, इनको की मांग विश्व के सभी देशों में जोर शोर से थी। कुछ देशों में इसके निर्माण कला को जानने की जिज्ञासा काफ़ी बढ़ने लगी और धीरे धीरे ये कला पर्शिया से होकर पश्चिम तक फैलने लगी।
ये कैसे फैली, इसके लिए भी एक कथा है। चीन से वो मैं आपको बताऊँगी बाद में। चीन से जापान तक रेशम के कीड़े एवं शहतूत के बीज को किस प्रकार लाया गया, यह अब आप समझिए। इससे भी जुड़ी अलग अलग कहानी है। एक कहानी के अनुसार लगभग ईसा से दो तीन सौ वर्ष पूर्व जापान ने अपने यहाँ से दो पुजारियों को चीन भेजा था। उन्होंने शहतूत के बीज एवं रेशम के कीड़ों को चुराकर जापान तक लाने में सफलता प्राप्त की और तब से वहाँ रेशम का उत्पादन होने लगा। एक और कहानी के अनुसार लगभग ईसा से 550 वर्ष पूर्व दो नेस्तोरियन भिक्षुकों ने अपने चीन प्रवास के समय रेशम के उत्पादन विधि एवं निर्माण प्रक्रिया से संबंधित ज्ञान अर्जित करने की चेष्टा की। साथ ही वे रेशम के कीड़े एवं शहतूत के बीज को अपनी खोखली घड़ी में छुपाकर कुस्तुनतुनिया लाए व रेशम उत्पादन किया। इस प्रकार यूरोपीय देशों में 1200 वर्ष तक इस उद्योग से रेशमी वस्त्र प्राप्त होने लगे। हजारों लोग इस जीविका से जुड़कर जीविका पर जीविकोपार्जन करने लगे। बारहवीं शताब्दी से तेरहवीं शताब्दी तक इटली रेशम उत्पादन का केंद्र बन गया। सत्रहवीं शताब्दी तक फ्रांस में ने भी रेशम उत्पादन के क्षेत्र में अच्छी सफलता प्राप्त की। अठारहवीं शताब्दी तक स्पेन ने भी यह कला फूलने लगी। वर्तमान में जापान रेशम उत्पादन के क्षेत्र में पहले स्थान पर है। जापान को ही सर्वप्रथम वैज्ञानिक विधि से रेशम उत्पादन करने का गौरव प्राप्त है। चीन, Italy, Korea, France, Austria, Turkey, Greece, Syria, Bulgaria, Bharat आदि देशों में भी बड़े पैमाने पर रेशम उत्पादन किया जाता है। विश्व में भारत का रेशम उत्पादन के क्षेत्र में चौथा स्थान प्राप्त है। भारत में रेशमी, ये आप ध्यान से पढ़िए क्योंकि ये आपके first year, second year, third year तक आएगा, है ना। भारत में रेशमी वस्त्रों के उत्पादन में चौथा स्थान प्राप्त है, ठीक है। और भारत में रेशमी वस्त्रों का प्रयोग अति प्राचीन काल से होता आ रहा है। इस बात का उल्लेख प्राचीन ग्रंथों रामायण व महाभारत में भी मिलता है। रामायण में वाल्मीकि कहते हैं कि जब सीता राम के साथ वनवास गई थी तो उन्होंने सुंदर रेशम वस्त्र धारण कर रखे थे। महाभारत में कृष्ण के पीताम्बर सुंदर रेशमी वस्त्र के बने थे, उसका उल्लेख मिलता है। भारत में चीन से रेशम के कीड़े इस प्रकार लाए गए, इससे भी संबंधित विभिन्न कहानियाँ। एक कहानी के अनुसार जब चीन की राजकुमारी ने भारत के राजकुमार से प्रणय सूत्र में बंधी बंधी, तभी से भारत ने में रेशम उत्पादन होने लगा। रेशम के प्राचीन नाम केडजा, पट्ट, पीताम्बर, तसर और चिन्हपट पटवस्त्र आदि ये रेशमी वस्त्र तीज त्योहारों और धार्मिक धार्मिक उत्सवों आदि पर पहने जाते थे। भारत में जम्मू कश्मीर, मैसूर व कर्नाटक रेशम उत्पादन के लिए मशहूर है। तसर रेशम का उत्पादन बंगाल एवं बिहार में होता है। ये ध्यान से पढ़िएगा, इसको अंडरलाइन कर लीजिए अपने पास। आसाम का मूँगा रेशम अपनी उत्कृष्टता एवं सुनहरे पीले रंग के कारण विश्व भर में प्रसिद्ध है। इसे कढ़ाई के लिए उपयुक्त माना जाता है। एरी रेशम का उत्पादन भी आसाम में ही होता है। बनारस, कर्नाटक, हैदराबाद, उड़ीसा आदि में रेशम निर्माण कार्य होता है। भारतीय इतिहास में रेशम उत्पादन में अनेकों उतार चढ़ाव आए। सन 606 से 648 ईस्वी में राजा हर्ष के समय इसका निर्माण कार्य अपनी चरम सीमा पर था। इस समय गुजरात के बने पटोला की प्रसिद्धि दूर दूर के देशों तक फैली हुई थी। यह अत्यंत सुंदर चटक रंगों व आकर्षक डिजाइनों में निर्मित रेशमी साड़ियाँ थी, जो दोनों ओर से समान दिखती थी। इसे प्रत्येक नवविवाहित अपने पास रखती थी। यह सौभाग्य सूचक का प्रतीक होता, माना जाता था। अब आज आपको क्या करना है असाइनमेंट में? रेशम से संबंधित जितनी वस्त्र या हैंडलूम साड़ीज को इंडिया में बनती हैं, जैसे पटोला, कांजीवरम और जितनी भी एरी सिल्क, टसर सिल्क, इनसे संबंधित जितनी भी इमेजेस, जो भी इमेजेस, कम से कम पाँच इमेज हर बच्चे को इस पर डालनी है, है ना। विभिन्न प्रकार की साड़ियों के बारे में भी आपको इमेजेस डालनी है इस पे और उसका नाम साथ में लिखना है कि ये कौन सी है, ठीक है। फिर हम आते हैं रेशम का उत्पादन। रेशम के कीड़े का मुख्य ग्रंथि से निकला लार है, जो मैं आपको डायग्राम दिखा देती हूँ, है ना। ये रेशम की लाइफ साइकिल है, जो वातावरणीय हवा में सूखकर रेशा बन जाता है। अतः रेशम के कीड़े की पालना ही रेशम उत्पादन की पहली प्रक्रिया है। रेशम के कीड़े शहतूत के पेड़ पर पाले जाते हैं, वह इसकी पत्तियों को खाकर जीते हैं और फिर रेशम का उत्पादन करते हैं। इस पेड़े कीड़े को बॉम्बेक्स मोरी कहते हैं। इन अतः रेशम उत्पादन हेतु शहतूत की खेती पर विशेष ध्यान दिया जाता है। अच्छी प्रकार से इन पेड़ों की देखभाल की जाती है। और जो रेशम के कीड़ों की जो लाइफ साइकिल है आप देख पा रहे हैं, इसमें सबसे पहले अंडे, अंडे से लार्वा निकलता है, फिर प्यूपा निकलता है और फिर कीड़ा या मॉथ। तो जब अंडा होता है तो ये फीमेल मॉथ तीन दिनों में ही अंडे दे देती है और इसको आपको पहले भी बताया कि शहतूत के पत्तों पे वो अपना जीवन यापन करती है। अंडों को हवादार नम अंडों को हवादार नमीयुक्त प्रकाशमय एवं ठंडे स्थानों पर 12 से 15 दिनों तक रखा जाता है। 15 दिन के बाद पश्चात अंडे लार्वा में बदल जाते हैं। लार्वा अवस्था में इनकी देखभाल काफ़ी सावधानी पूर्वक की जाती है, क्योंकि आपको मालूम होगा सेरीकल्चर, जैसे एग्रीकल्चर आपने सुना है, वैसे सेरीकल्चर एक बहुत बड़ा व्यवसाय है जिसमें सिल्क का उत्पादन, जैसे आपने देखा मधुमक्खियों का, का से छत वो शहद का उत्पादन किया जाता है, वैसे ही रेशमी कीड़ों से रेशम का उत्पादन किया जाता है। और ये नेचुरल वे में नहीं, इसको कंट्रोल्ड वे में करवाया जाता है, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा रेशम का उत्पादन और अच्छी क्वालिटी के रेशम का उत्पादन किया जा सके। तो ये बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, इसलिए लार्वा अवस्था में इनकी देखभाल काफ़ी सावधानी पूर्वक की जाती है। प्रत्येक अंडे में थ्री थ्री एम एम लंबा लार्वा निकलता है। इन्हें बांस की बनी गोल या चटाई रूपी ट्रैप में रखा जाता है और ये इन्हें शहतूत की पत्तियों के ऊपर छोड़ दिया जाता है, तो ये वहाँ से दस एम एम तक के हो जाते हैं। लार्वा देखिए आप इतना बड़ा तक हो जाता है, है ना। फिर प्यूपा बन जाता है। प्यूपा इस अवस्था में कीड़े लगातार लार स्रावित करते हैं। वो मलबरी लीव्स या शहतूत के पत्ते खाते जाते हैं और जो उनके दो ग्रंथियां हैं उनमें से लार का स्राव करते रहते हैं और इतने जिनके छिद्र से तरल पदार्थ के रूप में लार निकलती है और फाइब्रिन एवं दूसरा सरोसी नामक गोंद होता है। ये भी ध्यान रखना कौन से गोंद होते हैं, फाइब्रिन और सेरोसिन नामक गोंद होता है जो वातावरणीय हवा में सूखता जाता है। सूखने के पश्चात ये आपस में सट जाते हैं, जिन्हें प्यूपा शीघ्रता से अपने शरीर पर लपेटते जाते हैं। 24 घंटे में ही कीड़े अधिक लार स्रावित करते हैं कि स्वयं इसी में छिपकर अपने ऊपर सेरेसिन की गोंद कोट बना लेते हैं। तीन चार दिन में पूरा कोकून तैयार हो जाता है। कोकून बनने के पश्चात प्यूपा 10 दिन तक सक्रिय होकर सोते रहते हैं। रेशम की प्राप्ति हेतु इसी अवस्था में कोकून को एकत्रित कर लिया जाता है। इन्हें गर्म पानी अथवा भाप में डालकर इस इनके अंदर छिपे कीड़ों को मार दिया जाता है। गर्म पानी में गोंद ढीली हो जाती है और रेशम का रेशा जो है लपेट लिया जाता है। कीड़े जिन्हें कोकून से अंडे प्राप्त करने होते हैं उन्हें छोड़ दिया जाता है। पूर्ण आयु प्राप्त करने पर ये कोकून को फाड़कर बाहर निकलते हैं। परिपक्व कीड़े तीन दिन के भीतर अंडे दे देते हैं और ये लाइफ साइकिल जो है वो फिर से कंटिन्यू हो जाती है। उसके पश्चात जब कोकून जो है उनकी छटाई की जाती है।
कोकूनों की छटाई की जाती है जो इनकी ग्रेडिंग के अनुसार की जाती है और फिर गोंद ढीला करने के लिए इसे इन्हें गर्म पानी में डाला जाता है, जिससे कि रेशे और कोकून अलग जो उनके अंदर कीड़ा है वो अलग अलग हो जाते हैं और जो अंदर कीड़ा है वो मर जाता है गर्म पानी से तथा गोंद ढीली होकर और रेशा अलग हो जाता है। धागे को लपेटा जाता है, जिसको कि रीलिंग और फिलामेंट कहा जाता है। तथा गांठें तैयार करके बेलिंग की जाती है। धागा बनाना, मैन्युफैक्चर ऑफ यार्न, रेशमी धागों का निर्माण भी कुशल, योग्य एवं निपुण व्यक्तियों के द्वारा किया जाता है, क्योंकि इसमें ये बहुत मजबूत भी होता है परंतु बारीक रेशा होता है, तो इसमें दो रेशे हमेशा एक साथ होते हैं। इसके पश्चात डी गमिंग की जाती है, जिसमें कि गोंद को हटाया जाता है। गोंद गोंद हटाने के लिए क्रिया बनाने डी गमिंग एक इम्पॉर्टेंट प्रोसेस है, इसको फिर से इम्पॉर्टेंट मार्क कर लीजिए। कुछ गोंद उपस्थित होते हैं जिन्हें अंशतः हटाया जाता है, परंतु गोंद को पूर्ण रूप से नहीं हटाया जाता। पूरा गोंद हटाने से रेशम बहुत कमजोर हो जाते हैं। गोंद हटने से धागे मुलायम, चमकदार व आकर्षक हो जाते हैं और इनकी सौंदर्य में अत्यधिक वृद्धि हो जाती है। अतः गोंद हटे वस्त्र शुद्ध रेशमी वस्त्र कहलाते हैं। अतः सर्वसाधारण की पहुंच से काफ़ी दूर होते हैं। इनके मूल्य की कुछ कम करने व आम जनता के लिए सुलभ बनाने हेतु इनके धागों पर कुछ धातु सटाकर उन्हें वजनी बनाया जाता है, जो केवल एक फिनिश है जो इस पे दी जाती है, वजनी बनाना, वेइंग प्रोसेस, ठीक है। अदरवाइज सिल्क पे किसी तरह की फिनिश की जरूरत नहीं है, ये अपने आप में इतना सुंदर और आकर्षक रेशा होता है। वजन बढ़ाना किसे कहते हैं, ये अब इसको अगेन इम्पॉर्टेंट कीजिए, मार्क कीजिए। वेइंग रेशमी वस्त्रों को सर्वसुलभ बनाने हेतु इनके धागों पर धातु जैसे लोहा, टिन आदि सटाकर भारी बनाया जाता है। रेशमी धागों में इन धातुओं के प्रति काफ़ी सादृश्य रहता है, अतः ये धातु धागे से शीघ्रता से चिपक कर एक सार हो जाते हैं। धागों में धातु सटाने की क्रिया ही वजनीकरण कहलाती है। इससे वस्त्र कुछ कड़े, दृढ़ एवं सघन हो जाते हैं, परंतु इनमें प्रत्यास्थता, प्रतिस्कंदता एवं मजबूती का अभाव होता है। वस्त्र जहाँ से मुड़ते हैं वहीं से कट जाते हैं, ऐसे वस्त्र टिकाऊ नहीं होते। अतः वजनीकरण बहुत ध्यान से और नियमित, मतलब इतना ही करना होता है जितनी आवश्यकता है, बहुत अधिक नहीं कर सकते।
ब्लीचिंग तीव्र एवं शक्तिशाली ब्लीच रेशमी रेशों को नष्ट कर देते हैं, इसलिए बहुत ही माइल्ड ब्लीच का प्रयोग किया जाता है अगर यदि आवश्यकता हो तो। रंगाई के लिए एसिड डाइज का प्रयोग किया जाता है। प्रिंटिंग रंगाई के पश्चात रेशमी वस्त्रों की छपाई की जाती है। रंग व विधि के अनुसार डिजाइनों में अलंकरण शोभित किया जाता है। <clears throat> परिष्कृति में मैं, जैसे कि मैंने आपको बताया, केवल वेइंग करना ही परिष्कृति होती है। तथा अब हम आते हैं रेशम की विशेषताएं ना, इसको मेरे ख्याल से कल करते हैं क्योंकि बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा। तो आशा है आपको समझ में आ रहा है यहाँ तक।